अयुवेद में गुल का प्रियोग अशुदी की रूप में किया जाता है गुल के सेवन से शरी की कई परिशानिया दूर होती है बतादे की गुल चीनी का एक बहतर विकल्फ हो सकता है ऐसे में चीनी से होने वाली परिशानिया से आराम दिलाने में गुल बेहद लापकारी हो सकता है बता दे कि गुल में कई तरह के विटामेंस और मिनरल्स पाय जाते हैं जो शरीर की तमाम परिशानियों को दूर करने में मददकार साबित हो सकते हैं आपको बता दें, खाली पेट गुल का सेवन करने से पाचन को मजबूती मिलती हैं, साथ इसे शरीर में खून की कमी से भी निसाथ मिल सकता हैं, तो आईए जानते हैं गुल सेवन के पाले के बारे में, सुबा खाली पेट गुल का सेवन करने से वजन को कंट्रोल किया जा सकत साथी साथ इससे पाचन को मजबूती मिलती हैं दरसल इसमें फुक्रोष पाया जाता है जो पाचन और कज जैसी समस्याओं को नियंतित करने में मदग करता हैं साथी साथ गुल के लगता सेवन से शरीर में पाचन के एंजाइम एक्टिव होती हैं जिससे पेट फूलने जैसी परिशानियां कम होती हैं बतादे कि गुल के सेवन से शरीर को प्रचुर मात्रा में कार्बो हाइडरेट प्राप्त होता है जिससे शरीर को प्राप्त उर्जा मिलती है वहीं गुल का सेवन करने से शरीर में लंबे जमे तक हो रही धकान दूर होती है बतादे सुबा सुबा गुड खाने से शरीर को उर्जा मिलती है आपको बतादे गुड में आयरेन फोलेट वेर से पोशकतत तो प्रचुर मातरा में पाय जाते हैं जो शरीर में रेड ब्लड सेल्फ को उकम करने में प्रभावी हो सकते हैं बतादे गुड गटिया में होने वाली अन्य समस्याओं से रहत दिलाने में मदद करता हैं दरसल सुबा के समय गुड खाने से शरीर और हटियों की बनावट बहतर होती है जिससे जो डो में होने वाले दर्द और सूजन की परिशानी को कम किया जा सकता है गुड में पोटेशियम और सोटियम प्रचूर मातरा में पाया चाता है जो शरीर में एथिक को कम करने में मदद करता है साथी इसने रेट ब्लेट सेल्स बस्त रहते हैं रोजाना सुभा की समय एक तुकड़ा गुल खाने से ब्लेट पेशर को कंट्रोल करने में मदद मिलती है आपको बता दे की सुभा गुल का सेवन करने सी phrase में होने वाली समस्त्याओं को कम किया जा सकता है वहीं आशाजी के दर द और एठन को कम करने में मदद करता है 37 गुल ब्लड फ्लो को भी बहतर करता है ऐसे में पिगेट के दौराज सुबा के समय गुल का सेवन आपके लिए लापकारी हो सकता है